नमस्कार दोस्तों आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चनल ओनलाइन टुटोरियल गुरुजी पर आई होप कि आप सुब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में देखते हैं कि बैंको बडोदा की ओनलाइन कम्पलेंड जो आपने की है उसको आप कैसे ट्रैक कर सकते हैं इसके लिए आपको अपने लैप्टोप, कम्पूटर या फिर मोबाइल में बैंकोबडोदा.in वेबसाइट को ओपन कर के बाद कुछ इस तरह से होमपेज आपके सामने ओपन होगा इसमें आपको सबसे नीचे स्क्रोल डाउन करते हुए चले जाना है यहां पर यह देखिए कस्टमर को अप्शन दिखाए देगा आप इस पे क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही आपके सामने यह देखिए इसक सेकंड नंबर का जो अप्शन आपको दिखाई दे रहा है ट्रेक कंप्लेंड आपको इस पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यह आप से आपकी कंप्लेंड का रेफरेंस नंबर पूछेगा तो जो रेफरेंस नंबर आपको कंप्लेंड करने के बाद बैंक की तरब से मिलत है वही reference number आपको यहाँ पर डालना है उसके बाद आपका registered mobile number या फिर registered email ID या नि जो mobile number और email ID आपने complain करते वक्त दी है उन में से कोई एक चीज यहाँ पर डालनी है उसके बाद नीचे दियेगे capture code को enter करके आपको submit कर देना है जैसे ही आप कितना सा काम करेंगे तो आपके सामने आपकी complaint का online status शो हो जाएगा तो आपको यहाँ पर reference number और email ID डाल देनी है उसके बाद नीचे दियेगे capture code को enter कर देंगे enter करने के बाद यह देखी यहाँ पर प्रस्तुत कर यानि submit का एक option आपको दिखाई देगा जैसे ही आप इस option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी complaint का online status शो हो जाएगा यह देखी submit करते ही यह देखी अब यहाँ पर यह यह third number पे status of the complaint के सामने pending लिखा हुआ है यही आपकी complaint का status है pending का मतलब होता है अभी आपकी जो complaint है वो bank की तरफ से result नहीं हुई है तो आप तब तक अपना status यहाँ पे करते हैं तब तक pending की जगह close ना आजए close का मतलब होता है बैंक की तरफ से आपकी problem को solve कर दिया गया है और आपकी complaint close हो चुकी है तो अगर इस वीडियो से related आपको कोई सवाल है तो हमें नीचे comment करके बताए हम जल्द से जल्द आपके स्वाल का जाब देंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और सब्सक्राइब के बराबर में दिएगे बैल आइकोन को दबाईए ताकि जब भी नई वीडियो इस चैनल पर आए तो आपके पास तरफ नोटिफिकेशन पहुच जाए तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हम जल्द हाजर हों के नई वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई